नमस्कार, आप देख रहे हैं द भारत खबर। पंजाब के मुख्यमंत्री सरदार भगवंत मान ने एक बड़ा बयान देते हुए शिरोमणि अकाली दल के नेता bikram singh majithiya को खुला चैलेंज कर डाला है। मुख्यमंत्री भगवंत मान ने कहा है कि मैं लोगों का एक भी रुपया खाने के बजाय सल्फास खाना पसंद करूंगा। पंजाबियों के साथ झूठ बोलकर कभी कोई सौदा नहीं करूंगा। पंजाबियों के प्यार का कर्ज उतारने के लिए कई जन्म लेने होंगे। मुख्यमंत्री ने अकाली दल नेता bikram singh majithiya और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अमरिंदर सिंह राजा वडिंग को चुनौती दी कि वो एक माह के भीतर पंजाबी भाषा की लिखित परीक्षा 45% अंकों के साथ पास करके दिखाएं। सनावर और दून स्कूल से शिक्षा लेने वाले ये नेता इस परीक्षा को पास नहीं कर सकते। सीएम मान ने कहा कि वो पूर्व वित्त मंत्री मनप्रीत बादल के साथ रहे हैं। वो उनके लिए पंजाबी अखबार पढ़ते थे क्योंकि उन्हें इसकी अच्छी जानकारी नहीं थी। विपक्ष पर निशाना साधते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि जिन नेताओं के पूर्वजों ने जलियांवाला बाग नरसंहार के अपराधियों को सम्मानित किया था, उन्हें उनसे सवाल करने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है। उन्होंने कहा कि इन नेताओं ने सत्ता में रहने के दौरान राज्य और यहां के लोगों की पीठ में छुरा घोंपने का काम किया है। मान ने कहा कि इन नेताओं ने युवाओं को नौकरी देने की कभी परवाह नहीं की, जिसके कारण अब वे नए भर्ती हुए युवाओं के चेहरे पर मुस्कान से चिढ़ गए हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि पंजाब और पंजाबियों के प्रति अपने प्यार को लेकर उन्हें किसी से सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है। सीएम मान ने कहा कि वडिंग ने कांग्रेस सरकार के दौरान राजस्थान की बसों की बॉडी लगाकर अवैध तरीके से पैसा कमाया है। उन्होंने कहा कि इस घोटाले से संबंधित विवरण आने वाले दिनों में साझा किया जाएगा। सीएम ने विपक्ष पर तथ्यों को मरोड़ तरोड़ कर पेश करने का आरोप लगाते हुए कहा कि वो उन युवाओं के चेहरे पर मुस्कान को पचा नहीं पा रहे हैं जिन्हें नौकरियां मिली हैं। आप देख रहे हैं द भारत खबर। हमारी बाकी खबरों के अपडेट्स पाने के लिए चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। नमस्कार।